देखिए, आज जो press conference बुलाई है आम आदमी पार्टी जम्मू कश्मीर में तेज़ी ला रही है और जम्मू कश्मीर की आवाम के साथ जो जुल्म और ज़्यादती पिछले कई सालों से चली आ रही है, उसके बारे में भी थोड़ा विस्तार से लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे। आप देख सकते हैं कि लगातार पिछले आठ साल पहले भाजपा इक़्तिदार में आठ साल से तो है, लेकिन आठ साल पहले जो वादे उन्होंने जम्मू कश्मीर की आवाम से किए थे, वो कहीं ना कहीं दो दोगले और खोखले साबित हो रहे हैं। जिस तरीके से आज की डेट में नौजवान जम्मू कश्मीर का जो है सड़कों पर है, आप देख सकते हैं कैजुअल लेबरर्स बासठ हज़ार के आसपास जो आज भी मांग कर रहे हैं, वो वादा किया गया था 2014 के इलेक्शन से पहले, लेकिन आठ साल बीत जाते हैं, आज भी जम्मू कश्मीर का नौजवान सड़कों पर है। आज अगर आप देखेंगे जम्मू कश्मीर को 370 टूटने के बाद जब बात ये बताई गई थी कि अब जम्मू कश्मीर के अंदर डेवलपमेंट होगी, लेकिन वहीं आप देखेंगे डेवलपमेंट यूथ से होती है, डेवलपमेंट रोज़गार से होती है। डेवलपमेंट जो है अगर आप देखेंगे डेवलपमेंट नाम का कोई मसला जम्मू कश्मीर के अंदर दिख ही नहीं रहा है। आपको मैं ये बता दूं कि अगर आप यकीन जानिएगा इस बात को कि सबसे ज़्यादा देश के अंदर अगर कहीं बेरोज़गारी है, किसी स्टेट का नौजवान अगर पढ़ लिख कर बेरोज़गार इस वक्त है, नशे की हालत में है, तो वो जम्मू कश्मीर है। सबसे ज़्यादा रेट आ, मतलब unemployment का अगर आप देखेंगे वो जम्मू कश्मीर से आपको देखने को मिलता है। जितने भी कैजुअल लेबरर्स हों, जो भी हमारी माएँ काम कर रही है, चाहे वो आंगनवाड़ी की बात हो, एनआरएचएम की बात हो, जो जो लोग कैजुअल लेबरर्स में कॉन्ट्रैक्ट बेस कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे काम कर रहे थे, वो कई सालों से सड़कों पे इंसाफ मांग रहे हैं। बात यहाँ ख़त्म नहीं होती है, जम्मू कश्मीर की आवाम को आठ साल का वक्त मिला है सोचने का, समझने का। अब जम्मू कश्मीर में एक उम्मीद की किरण आ रही है कि आने वाले कल में चुनाव होंगे। आठ साल काफ़ी हैं आपको समझने के लिए, और उससे पहले सत्तर साल का वक्त भी जम्मू कश्मीर की आवाम के लिए बहुत बड़ा एक वक्त रहता है, जहां एक आम आदमी की ज़रूरियात को जो है रौंदा जाता है, उसके हकूक़ को छीना जाता है। आम आदमी पार्टी जम्मू कश्मीर के अंदर आई है और जब भी जम्मू कश्मीर के अंदर चुनाव होंगे और ये जो जितने भी मसले unemployment के हों, नौजवानों के हों या आम लोगों की ज़रूरियात के हों, हमने दिल्ली में काम किया, पंजाब के अंदर हमने कैजुअल लेबरर्स को मतलब बहुत कम समय में उनको परमानेंट भी किया। अगर जम्मू कश्मीर की खुशहाली चाहते हो तो आठ साल का जो वक्त भाजपा के दौर जम्मू कश्मीर के अंदर गुजर गया है, उसे समझने के लिए काफ़ी है। अब जो वक्त आएगा वो जम्मू कश्मीर की आवाम के लिए बड़ा सुनहरा है। अगर मार्च से या अगले साल से जम्मू कश्मीर को बेहतर देखना चाहते हो तो बेहतर सोच के साथ, बेहतर उम्मीद के साथ ईमानदार लोगों को सत्ता में लाना बहुत ज़रूरी होगा, वरना अगर आठ साल भी आप लोगों के लिए कम पड़ गए हैं, धर्म के विवादों में जुड़ते रहेंगे, बंटते रहेंगे, कटते रहेंगे, तो आने वाला कल unemployment अगर आज जो है सबसे ज़्यादा रेट जम्मू कश्मीर के अंदर है, तो यकीन जानिए जब चुनाव ख़त्म हो जाएंगे उससे ज़्यादा जम्मू कश्मीर में फिर से बेरोज़गारी का सामना यहाँ की आवाम को करना होगा। तो आखिर में यही बात है कि जम्मू कश्मीर की बात हो रही है, यहाँ पर बहुत सारे पोस्टें भी लाई गई, उनको जो है 20-20 लाख के अंदर बेचा गया। आज भी लोग, नौजवान जो है, जो पढ़ा लिखा है, वो मजबूर हो रहा है 10 परसेंट लोगों की वजह से करोड़ों रुपयों का घोटाला करने के बाद आज की डेट में उन्हें जो है दोबारा से एग्ज़ाम देना है। ऐसा भी हो सकता था कि उन बच्चों को जो है वेरीफाई करके उनको निकाला जाता और जिन लोगों ने क्वालिफाई किया है उसके बाद जो बची पोस्टें थी उनको जो है एडजस्ट किया जाता या दोबारा से उनके एडवर्टाइजमेंट कर लेनी थी। लेकिन ये सरकार के पास पॉलिसी नहीं है। गरीबी का माहौल पूरे देश के अंदर है, वहीं जम्मू कश्मीर इसकी लपेट में आ रहा है। तो हम जो है मिलजुल कर इस जम्मू कश्मीर को खूबसूरत बनाने की कोशिश करेंगे और आने वाला कल आपके हाथ में है, आपका मुस्तकबिल आपको खुद चुनना है। आम आदमी पार्टी जम्मू कश्मीर में आई है, खुशहाली दिल्ली के अंदर है, पंजाब खुशहाली की ओर जा रहा है, जम्मू कश्मीर पे उम्मीदें हैं क्योंकि आठ साल का वक्त बहुत हो गया, 370 का खात्मा और उसके बाद डेवलपमेंट का वादा, और आज भी लोग सड़कों पे। ये एक बहुत बड़ी समझने वाली बात है। जिन लोगों के सिरों पे ताज जिनको अच्छा लगता है, लेकिन वहीं आम आदमी पार्टी ताज के पीछे नहीं भागती है, कुर्सी के पीछे नहीं भागती है। जब भी लोग चुनाव में जिता कर आम आदमी पार्टी को सत्ता में लाते हैं तो हम अपने सर पे जिम्मेदारी का बोझ लेकर चलते हैं और उसी जिम्मेदारी को निभाने के लिए आम आदमी को अगर अपना हक चाहिए, जो आज सड़कों पे मांग रहे हैं, उन्हें कल सड़कों से निकल कर सत्ता में आना होगा और आम आदमी पार्टी को मौका देना ही होगा, तब जाके जम्मू कश्मीर की बदहाली खत्म हो जाएगी।
Mehraj Malik साहब, पिछले दिनों बहुत सारे लोग आम आदमी पार्टी से जुड़े, आ, लेकिन पिछले दिनों एक आ, आ, आपकी पार्टी की तरफ से बहुत सारे लोगों को बर्खास्त भी किया गया जिनको पोस्टों पर आपने रखा था। बहुत कम समय या क्या कारण था कि उन लोगों को बहुत जल्दी जो है बर्खास्त कर दिया गया?
देखिए, ये जो हमारे यहाँ डिज़ॉल्व हुई थी कमेटी, ये बड़ी पुरानी थी, तो इसको डिज़ॉल्व करने का ख़त्म ये नहीं है कि उन लोगों को निकाल दिया गया है। उसमें हमारा नाम भी था, जो अच्छे लोग हैं उससे बढ़कर ऊपर भी आ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जिन लोगों को जो पद थे उसे ख़त्म करके उन्हें नीचे लाया जाएगा। जो उनमें बेहतर काम किए होंगे उन्हें लोगों की उम्मीद से जो है उन्हें ऊपर जो है ऊपर पदों पे लाया जाएगा। आम आदमी जो है ट्रांसपेरेंसी से काम करेगी, चाहे जिन लोगों को भी टिकट देना होगा अच्छे लोगों को जो है पब्लिक के सामने लाया जाएगा, क्योंकि अवाम की उम्मीदें नेताओं से भी रहेंगी और पार्टी से भी रहेंगी और उम्मीदवारों से भी रहेंगी। लोग जो है वोट ईमानदार को करेंगे, लोग जो है वोट जो है आम आदमी पार्टी को करेंगे। लेकिन शर्त यह है इन दो चीज़ों का, तीन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। तो ये दोबारा से हमारी स्टेट की बॉडी बनेगी, ग्राउंड लेवल से हम शुरुआत कर रहे हैं और हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हमारा प्रोग्राम हो रहा है, असेंबली का जो है प्रिपरेशन चल रहा है, जगह जगह पे हमारे वॉलंटियर्स हैं। अब जम्मू कश्मीर के आवाम को अपना फैसला खुद करना होगा।
मेहरा साहब, जिस तरह से आपने unemployment यूथ की बात की और अनएम्प्लॉयमेंट यूथ जो है सड़कों पर है आज और पुलिस के डंडे खा रही है, आखिर आम आदमी पार्टी क्या कर रही है उनके लिए?
देखिए, ऐसा है कि क्योंकि जिन जो लोग इस वक्त लाठियां बरसा रहे हैं उन लोगों को हमने सत्ता में लाया है, क्योंकि वही ये सब चीज़ें कर रहे हैं। चाहे आप देखें कि जिस तरीके से स्मगलिंग हो रही है, जिस तरीके से नौजवानों का गला घोंटा जा रहा है, जो सड़कों पर बैठे हैं उनके साथ जो है लाठियाँ चलाई जा रही हैं, उन पर मतलब बहुत कुछ किया जा रहा है, ये बात सच है। लेकिन ये करने वाले लोग भी वही हैं जिन लोगों को हमने आठ साल पहले या उससे पहले सत्ता में लाया था, जिनके पास इस वक्त इक़्तिदार है, वही एक नौजवान को रौंदने की कोशिश कर रहे हैं। जब सरकार में आम आदमी की सोच रखने वाला, उनके हुकूक की अदायगी करने वाला, वैसे लोगों को जब हम अपने वोट की ताकत से उस सत्ता पे बिठाने का काम करेंगे तो ये डंडे भी ख़त्म हो जाएंगे, ये प्रोटेस्ट भी ख़त्म हो जाएंगे। दिल्ली के अंदर आज प्रोटेस्ट नहीं हो रहे हैं, जितने भी मुलाजमीन हैं उनको तनख्वाहें वागुजार की जा रही हैं। जो वहाँ पे मतलब जिस भी सिस्टम को आप देखिए, एजुकेशन सिस्टम बेहतर हो गया, आप मतलब हॉस्पिटल का मतलब बेहतर इलाज मिल रहा है, बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर दे रहे हैं। ये चीज़ें जब आम आदमी को मिलना शुरू हो जाएंगी तो उस स्टेट के अंदर दंगे फसादात, लाठीचार्ज करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लोगों को ज़रूरियात चीज़ें, सहूलियात, मतलब बुनियादी सहूलियात उन तक पहुंचाने का काम कर लेना चाहिए, वो सरकार की ज़िम्मेदारी होती है। लेकिन आज तक हमने धर्म के नाम पे, नशे के नाम पे, पैसे के नाम पे जब वोट दिया तो वो लोग सत्ता में बैठकर जो है कमाने के अलावा और कुछ नहीं सोच सकते हैं। गरीब को जो है ये लोग गरीब रखना चाहते हैं, हम गरीब को उस ज, उस चीज़ से निकाल कर उसकी ज़रूरियात को पूरा होते हुए देखना चाहते हैं।
मेहरा।
कश्मीर में पहली बार ई ड्रग स्टोर ऐप डाउनलोड कीजिए अभी, क्योंकि हमें आपकी सेहत का ख्याल है। अब ऑनलाइन दवाइयों के लिए ऑर्डर कीजिए ई ड्रग स्टोर ऐप पर। इतना ही नहीं, बल्कि हर दवाई पर ई ड्रग स्टोर आपको दे रहा है पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट। डाउनलोड कीजिए ऐप कश्मीर के किसी भी कोने से, चाहे आप हॉस्पिटल में हैं या अपने घर में। ई ड्रग स्टोर आपकी सेहत का साथी। मजीद जानकारी के लिए कॉल कीजिए nine eight seven three one zero eight one five eight.